Hello student, S N professional classes से मैं अमन गुप्ता आज आपके लिए लेकर आऊँ बेटा Economic Law का जो आपका एग्जामिनेशन है उसके लिए ब्रह्मास्त्र। आप ये हंड्रेड क्वेश्चन कर लीजिए, आपकी सफलता 99.99% कंफर्म है। क्यों? क्योंकि इससे पहले भी आप हमारे चैनल को फॉलो कर रहे हैं, आपने वो क्वेश्चन देखे और इन क्वेश्चन को ज़रूर 100% कवर करते हुए साथ ही साथ आज के इस सेशन में इम्पोर्टेंट क्वेश्चन और उनसे संबंधित करंट अफेयर सभी कुछ शामिल किया है। तो बड़ा ही इंटरेस्टिंग वीडियो होने वाला है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आज का जो फर्स्ट क्वेश्चन है बेटा वो पूछ रहा है आपसे सेबी स्टैंड्स फॉर, सेबी का फुल फॉर्म क्या है? तो स्टूडेंट सेबी का जो फुल फॉर्म है वो है security and exchange board of India. Option number C इसका करेक्ट आंसर है। चलिए इसके संदर्भ में क्या-क्या इंपॉर्टेंट फैक्ट्स और पूछे जा सकते हैं उनको भी जान लेते हैं। तो सेबी की जो इनिशियली ये जो कॉन्स्टिट्यूट किया गया था, जो बनाया गया था, ये कब बनाया गया था? ये 12 अप्रैल 1988 को बनाया गया था। लेकिन इसको जो स्टेचुरी रिकॉग्निशन मिला था वो 1992 में नरसिम्हा कमेटी की रिकमेंडेशन पर प्राप्त हुआ था। तो चलिए आगे क्वेश्चन जानते हैं, आगे और क्या-क्या इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है बेटा आपका, who is the current chairman of the SEBI? SEBI के वर्तमान अध्यक्ष कौन है? यदि आपके पास इस प्रकार का क्वेश्चन पूछा जाए और उसमें आपको ऑप्शन दिया जाए यूके सिन्हा, अजय त्यागी, टी एस विजयन और ए के माथुर, तो ध्यान रखेंगे बेटा इसके अकॉर्डिंगली तो आपका जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा अजय त्यागी। लेकिन वर्तमान में 2022 में, फरवरी 2022 में अजय त्यागी को रिप्लेस करते हुए माधबी पुरी बुच जो है सेबी की पहली महिला अध्यक्ष होंगी और ये पहली गैर आईएएस व्यक्ति भी होंगी। वर्तमान में जो अजय त्यागी जी थे उनका 5 साल का समय जो है 28 फरवरी 2022 को ख़त्म हो गया है और उनके स्थान पर माधबी पुरी बुच ने पद ग्रहण किया है। तो अगर आपके पास माधबी पुरी ऑप्शन आए तो माधबी पुरी लगाएंगे, माधबी पुरी नहीं है, अजय त्यागी दिया हुआ है तो मिस्टर अजय त्यागी को आप चूज करेंगे, वो आपका करेक्ट आंसर होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में जानते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है बेटा, first owner of the copyright is, copyright का पहला मालिक कौन होगा? तो ध्यान रखेंगे कॉपीराइट का जो पहला मालिक होगा वो होगा ऑथर। ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर होगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, in India the literary work is protected until. क्या कह रहा है कि भारत में साहित्यिक कार्य को तब तक संरक्षित किया जाता है, कब तक? ऑथर की मृत्यु के बाद 60 साल तक, यानी कि ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर होगा। क्या कि 60 year after the death of the author. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या पूछा गया है? नेक्स्ट क्वेश्चन पूछ रहा है design does not include, design में शामिल नहीं है। तो जो ऑप्शन दिए गए हैं उसके अकॉर्डिंगली हम डायरेक्ट आपको आंसर बता रहे हैं। डिज़ाइन में किसको शामिल नहीं किया जाएगा? डिज़ाइन में मोड और प्रिंसिपल ऑफ कंस्ट्रक्शन को शामिल नहीं किया जाएगा। ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the agreement that is enforceable by law is known as. कानून द्वारा लागू किए जाने वाले समझौते को निम्न में से किस रूप में जाना जाता है? तो ये क्या जाना जाएगा? वैलिड एग्रीमेंट के रूप में जाना जाएगा। ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन जानते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है, माल के भौगोलिक संकेत में निम्नलिखित में से कौन सा सही है? भौगोलिक संकेत में manufactured goods, food stuff, handicraft, इन सभी को शामिल किया जाता है। ऑल ऑफ the above इसका जो है करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the finance commission of India is established as per which article of Indian constitution. के भारतीय वित्त आयोग की स्थापना भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के द्वारा की जाती है? तो इसका ध्यान रखेंगे अनुच्छेद 280, ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर होगा बेटा। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? नेक्स्ट क्वेश्चन है, depository act 1996 was enacted in India. क्या कह रहा है कि भारत में निक्षेपागार अधिनियम 1996 अधिनियमित किया गया था। ये कब से अधिनियमित किया गया था? तो बड़े इंपॉर्टेंट डेट है, इसको अच्छे से तैयार कर लेंगे। 20 सितंबर 1995 इसका करेक्ट आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन जानते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, आपसे पूछ रहा है डिपॉजिटरी एक्ट 1996 एक्सटेंड्स टू, निक्षेपागार अधिनियम 1996 का विस्तार कहाँ तक है? ये संपूर्ण भारत में है, whole of the India, option number B इसका करेक्ट आंसर है। स्टूडेंट यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं और आपने अगर, अ, प्रीवियस वीडियो नहीं देखे हैं तो आपकी सुविधा के लिए आपके पूरे B.Com में जो सब्जेक्ट दिए गए हैं फाइनल ईयर में, उन सभी के इम्पोर्टेंट लेक्चर वीडियो और उनके previous year paper में जो क्वेश्चन पूछे गए हैं उन सभी की आपकी सुविधा के लिए प्लेलिस्ट का जो लिंक है इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमने डाल दिया है। आपने यदि उनको नहीं देखा तो उनको भी जरूर चेक कर ले, जिससे आपकी कम समय में ज़्यादा से ज़्यादा तैयारी और आप अच्छे मार्क्स प्राप्त कर सके। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन जो पूछा गया है, नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है व्हाट इज नॉट पेटेंटेबल। क्या कह रहा है कि क्या पेटेंट योग्य नहीं है? ए बी सी डी। तो इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर आएगा ऑल ऑफ द अबव आ जाएगा, ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर है।
नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है, the copyright act उन्नीस सौ सत्तावन came into force on. Copyright act उन्नीस सौ सत्तावन ये कब से लागू हुआ? तो ये इक्कीस जनवरी उन्नीस सौ अट्ठावन से लागू हुआ। ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कॉपीराइट एक्ट उन्नीस सौ सत्तावन extends to, copyright act उन्नीस सौ सत्तावन कहाँ तक फैला है? ये संपूर्ण भारत में, जम्मू कश्मीर को भी शामिल करते हुए सभी जगह फैला हुआ है। ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, the term W I P O stands for. W I P O का जो फुल फॉर्म है वो क्या होगा? इसका जो फुल फॉर्म होगा world intellectual property organisation. Option number C इसका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following is an intellectual property as per I P R law in India. क्या कह रहा है? I P R law के अकॉर्डिंगली इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी में कौन सा शामिल होगा? ऑप्शन दिए गए हैं ट्रेडमार्क ऑफ टाटा कंपनी या किसी भी कंपनी का ट्रेडमार्क, ओरिजिनल लिटरेरी वर्क और इंडस्ट्रियल डिज़ाइन किसी भी कंपनी का। तो ये सभी जो है आईपीआर लॉ के accordingly, intellectual property right act law के अकॉर्डिंगली इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी की डेफिनेशन में शामिल होंगे, अर्थात ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर है। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में जानते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, a company wishes to ensure that no one else can use their logo. तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो आएगा ट्रेडमार्क। क्या कह रहा है कि एक कंपनी चाहती है कि उसका जो लोगो है वो कोई भी यूज ना कर सके, तो वो किसके अंदर उसको ये अधिकार प्राप्त होगा? ये उसको ट्रेडमार्क करना पड़ेगा, है ना। और ध्यान रखेंगे ट्रेडमार्क क्या होगा, ब्रांड का जो रजिस्टर्ड रूप है वो क्या कहलाता है? ट्रेडमार्क। ये आपका मार्केटिंग से संबंधित भी क्वेश्चन है, वहां पे आपसे क्वेश्चन पूछता है क्या सभी ब्रांड ट्रेडमार्क है, तो इसका आंसर आएगा नहीं। क्या सभी ट्रेडमार्क ब्रांड है, तो इसका मतलब आएगा कि यस, क्योंकि ब्रांड को जब रजिस्टर्ड करा लेते हैं तो वो ट्रेडमार्क कहलाता है। और रजिस्टर्ड क्यों कराते हैं? जिससे आपकी टेक्नोलॉजी जो आपने इन्वेंशन करी है वो उसका बेनिफिट आपको मिले, आपकी जो मेहनत है वो कोई और इजीली यूज़ ना कर सके। अगर वो यूज़ करता है तो उसको आपको पैसे देने पड़ते हैं उसको यूज़ करने के, रॉयल्टी के नाम के कह सकते हैं इसको।
नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो क्या है, आपसे पूछ रहा है कि निम्न में से कौन सा शब्द स्टॉक एक्सचेंज से संबंधित नहीं है। तो इसके अंदर N A V, N S C, I P O ये सभी क्या है हमारे स्टॉक एक्सचेंज से संबंधित शब्द है, जबकि K P O knowledge process outsourcing ये हमारा स्टॉक एक्सचेंज से संबंधित शब्द नहीं है। अब इन जो शब्द दिए गए हैं इसके जो सत्रह क्वेश्चन है इसका जो करेक्ट आंसर है वो तो आएगा केपीओ क्वेश्चन की वर्ड के अनुसार। अब इनकी फुल फॉर्म जान लेते हैं, net annual value, national stock exchange, initial public offer और नॉलेज प्रोसेस आउटसोर्सिंग। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में जानते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है main objective of FEMA is, FEMA का मुख्य उद्देश्य क्या है? ऑप्शन दिए गए हैं विदेशी मुद्रा को विनियमित करने के लिए, विदेशी मुद्रा गतिविधियों को नियंत्रित करने के लिए, विदेशी मुद्राओं की खरीद और बिक्री को नियंत्रित करने के लिए। तो स्टूडेंट इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है फेमा का जो उद्देश्य है ये सभी कार्य है, ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन जानते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है विदेशी मुद्रा के विनियमन और प्रबंधन से संबंधित प्रावधान किस अनुभाग में दिए गए हैं? तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो आएगा सेक्शन तीन से नौ के अंतर्गत दिए गए हैं, ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में जानते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि अधिकृत व्यक्ति विदेशी मुद्रा में सौदा करने के लिए, ट्रांजैक्शन करने के लिए किस प्राधिकारी द्वारा अधिकृत किया जाता है, किसके द्वारा रजिस्टर्ड किया जाता है, किसके द्वारा नियुक्त किया जाता है? तो ये आरबीआई के द्वारा नियुक्त किए जाते हैं। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन जानते हैं, बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है बेटा, क्या कि सेबी के अध्यक्ष की नियुक्ति जो है कितनी समयावधि के लिए होती है? तो ये ध्यान रखेंगे इसकी जो नियुक्ति है उसका कार्यकाल तय नहीं है, ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर होगा। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में जानते हैं, बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, FEMA becomes the act as on, FEMA अधिनियम के रूप में कब बना? तो ये ध्यान रखेंगे ये एक जून 2000 इसका करेक्ट आंसर है। अधिनियम के रूप में कब बना? ये एक जून सन 2000 को बना। और इसकी फुल फॉर्म आपसे एग्जामिनेशन में पूछ लेता है, तो इसकी फुल फॉर्म क्या है? Foreign exchange management act. Next है फेमा एक्ट 1999 में कितने सेक्शंस हैं? तो ध्यान रखेंगे फेमा एक्ट 1999 में कुल उनचास सेक्शंस हैं, उन धाराएं हैं, उनचास धाराएं हैं। ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है appeal against SEBI can be done within how many days? तो ध्यान रखेंगे सेबी के अगेंस्ट में जो अपील की जा सकती है वो 45 दिन के अंतर्गत की जा सकती है। ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर होगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है full form of SAT. SAT की फुल फॉर्म क्या है? तो ध्यान रखेंगे एस ए टी की जो फुल फॉर्म है वो होगी बेटा securities appellate tribunal. Option number A इसका करेक्ट आंसर है, सेट की जो फुल फॉर्म है। और ध्यान रखेंगे जो आ, सेट है ये स्टेचुरी बॉडी के तौर पर एस्टेब्लिश किया गया था सेबी एक्ट उन्नीस सौ बानवे की धारा पंद्रह के के अंतर्गत। क्या? SEBI act, SEBI act, SEBI act का पूरा नाम क्या है? सेबी एक्ट उन्नीस सौ बानवे और इसका सेक्शन पंद्रह के के अंतर्गत जो है सेट की जो है एस्टेब्लिश किया गया था एज ए स्टेचुरी बॉडी। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन जानते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है बेटा कि design act 2000 came into force. Design act का जो पूरा नाम है वो क्या है? 2000। डिजाइन एक्ट 2000 ये कब से लागू हुआ? ये 11 मई 2001 से लागू हुआ। ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है number of total section in design act. Design act 2000 में टोटल कितने सेक्शन है? तो डिजाइन एक्ट में जो टोटल सेक्शन है वो कितने हैं? 48, अड़तालीस सेक्शन है, अड़तालीस धाराएं हैं। तो इसको अच्छे से तैयार कर लेंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है first geographical indication tagged product in India. Bharat का पहला जीआई टैग प्रोडक्ट कौन सा है? तो ध्यान रखेंगे ये जो जीआई टैग भारत का पहला जीआई टैग है वो कौन सा है? दार्जिलिंग टी। और ये दार्जिलिंग टी को जीआई टैग कब प्राप्त हुआ था? ये सन दो हज़ार चार पाँच में इसको प्राप्त हुआ था। तो ये ध्यान रखेंगे, इससे संबंधित इंपॉर्टेंट फैक्ट्स है। नेक्स्ट क्वेश्चन है भारत में निवासी व्यक्ति को फेमा एक्ट 2000 द्वारा परिभाषित किया गया है किस धारा के अंतर्गत? तो ध्यान रखेंगे इसकी जो धारा है वो है धारा two V, option number B इसका करेक्ट आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में जानते हैं बेटा। नेक्स्ट क्वेश्चन है विदेशी मुद्रा विनियमन अधिनियमन को निरस्त करने और प्रतिस्थापित करने के लिए एक विधेयक को लक्षागृह में पेश किया गया है। लोकसभा में, लक्षागृह नहीं लोकसभा में पेश किया गया। कब किया गया? तो ये 4 अगस्त उन्नीस सौ अट्ठानवे में पेश किया गया। ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है अनुभाग सेक्शन, कौन सा सेक्शन विदेशी मुद्रा रखने से संबंधित है? तो विदेशी मुद्रा रखने से संबंधित जो धारा है वो धारा चार है। ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन जानते हैं बेटा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है इस संबंध में किया गया आवेदन अधिकृत व्यक्ति के रूप में ज्ञात किसी भी व्यक्ति को अधिकृत कर सकता है? तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो है आरबीआई, ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन जानते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, आ, किस धारा को एक चालू खाता लेन देन को परिभाषित करता है, यानी कि कौन सी धारा एक चालू खाता लेन देन को परिभाषित करती है? तो इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो है two Y, option number A इसका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में जानते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है हमारा, कौन सी धारा उल्लंघन और दंड से संबंधित है? तो ऑप्शन आ जाएगा कौन सा चैप्टर, कौन सा अध्याय उल्लंघन और दंड से संबंधित है? तो चैप्टर का नाम यहाँ पे चार है, चौथा चैप्टर। नेक्स्ट है कौन सा चैप्टर चोट और अपील से संबंधित है? तो इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो है चैप्टर फाइव। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में जानते हैं। तो क्या कह रहा है नेक्स्ट क्वेश्चन के कौन सी धारा में विदेशी मुद्रा की प्राप्ति और प्रत्यावर्तन से संबंधित प्रावधान दिए गए हैं? तो इसका जो सेक्शन है वो सेक्शन एट है बेटा, ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, असुरक्षित डिबेंचर के लिए, असुरक्षित डिबेंचर के लिए सुरक्षा प्रकार के रूप में आवंटित कोड कौन सा है? अनसिक्योर्ड डिबेंचर्स के लिए अलॉटेड सिक्योरिटी टाइप का जो कोड है वो क्या है? तो इसका जो कोड होगा वो जीरो एट होगा बेटा, ध्यान रखेंगे। बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके एग्जामिनेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से, तो इसको अच्छे से तैयार कर लेंगे। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, शब्द बौद्धिक संपदा अधिकार, इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट, शॉर्ट में क्या देंगे आईपीआर जो है ये कवर करता है। आईपीआर में कौन सी चीज़ें शामिल होंगी? इसके अंदर कॉपीराइट भी शामिल होगा, नो how भी शामिल होगा, ट्रेडमार्क या ट्रेड, ये ट्रेड ड्रेस नहीं ट्रेडमार्क है बेटा, इसको अच्छे से कर, आ, आ, करेक्ट कर लेंगे, टाइपिंग मिस्टेक है। तो ये क्या है, ट्रेडमार्क है, तो इसके अंदर ये सभी शामिल होंगे, अर्थात ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर होगा, ऑल ऑफ the above इसका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में जानते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है बौद्धिक संपदा अधिकार सूचना और विचारों के प्रयोग की रक्षा करती है। तो ये किस प्रकार के सूचना और विचारों के उपयोग की रक्षा करती है? तो ये कॉमर्शियल वैल्यू जिनकी है उनकी आ, जो है रक्षा करती है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप अच्छे से तैयार कर लेंगे। ये वाला क्वेश्चन बेटा कॉम्पिटिटिव एग्जाम में भी पूछा जा चुका है, तो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, तैयार कर लेंगे।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में साहित्यिक कार्य को तब तक संरक्षित किया जाता है, कब तक संरक्षित किया जाता है? ये क्वेश्चन रिपीट हो गया है, तो इसका ध्यान रखेंगे। इसका जो करेक्ट आंसर था कि लेखक की मृत्यु के 60 साल बाद तक इसको संरक्षित रखा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में बात करते हैं तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, फैक्ट्री एक्ट के अनुसार चाइल्ड का मतलब एक ऐसा व्यक्ति जिसने अपनी आयु कितनी, 15 वर्ष की आयु पूरी नहीं की गई है। तो इसका जो करेक्ट आंसर है क्वेश्चन का वो आएगा ऑप्शन नंबर बी, 15 वर्ष। आपसे इसके संदर्भ में सेक्शन भी पूछ सकता है पेपर में कि किस सेक्शन के अंतर्गत बताया गया है, चाइल्ड, चाइल्ड की जो डेफिनेशन है किस सेक्शन के अंतर्गत बताई गई है, तो ध्यान रखेंगे सेक्शन टू सी है इसका जो करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में बात करते हैं तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, 1996 में कौन सा अधिनियम गति और सटीकता के साथ प्रतिभूतियों की मुक्त हस्तांतरण प्रदान करने के लिए पारित किया गया था? तो ये डिपॉजिटरी एक्ट इसका करेक्ट आंसर है, ऑप्शन नंबर ए इसका सही होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन जानते हैं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कौन कौन से? बीएसई लिमिटेड, जिसे पहले बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज लिमिटेड के नाम से जाना जाता था, ये स्थापित किया गया था। ये बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज कब स्थापित किया गया था? तो ये 9 जुलाई, कब? 9 जुलाई 1875, डेट ध्यान रखेंगे, 9 जुलाई 1875 को स्थापित किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन इससे रिलेटेड है, एनएसई नेशनल स्टॉक एक्सचेंज जो है इसकी स्थापना देश में पहले डीमटेरियलाइज इलेक्ट्रॉनिक एक्सचेंज के रूप में कब की गई थी? 1992 में की गई थी। और इससे संबंधित जो फैक्ट्स हैं उनको भी जान लेते हैं। तो कि क्या है कि एनएसई की जो स्थापना है ये फेरवानी कमेटी की रिकमेंडेशन पर 1992 में स्थापित किया गया और ये रिकॉग्नाइज्ड स्टॉक एक्सचेंज जो इसको रिकॉग्निशन प्राप्त हुई थी सेबी से, ये अप्रैल उन्नीस सौ तिरानवे में प्राप्त हुई थी। और इसने जो ऑपरेशन अपना प्रारंभ किया था, एनएसई ने अपनी वर्किंग जो है प्रारंभ की थी, ये कब से करी थी? उन्नीस सौ चौरानवे से ये ऑपरेशनल हो गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया है कोई पेपर के अंदर, आपके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो हमारा मॉक टेस्ट है वो क्या है, which of the following is credit rating agency, निम्न में से कौन सी क्रेडिट रेटिंग एजेंसी है? तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो आएगा आईसीआरए, ये एक क्रेडिट रेटिंग एजेंसी है, ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर होगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में जानते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है which are the sources of arsenic pollution. अब आर्सेनिक पॉल्यूशन का कौन सा मेन सोर्स है? तो ऑप्शन दिए गए हैं mine tailings, coal and petroleum और डिटर्जेंट एंड पेस्टिसाइड। तो ये सभी जो हैं आर्सेनिक पॉल्यूशन के सोर्स हैं। ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर होगा। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में जानते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following is a source of boron air pollution. निम्न में से कौन सा बोरोन एयर पॉल्यूशन का सोर्स है? तो रॉकेट और जेट्स इसका करेक्ट आंसर होगा। ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है, निम्नलिखित में से कौन कर्मचारी सुरक्षा और स्वास्थ्य से जुड़ा नहीं है? तो इसका जो सही आंसर है वो है पेमेंट ऑफ बोनस एक्ट 1965 इसका करेक्ट आंसर है। अब यहाँ पे आपसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और बनते हैं, आपसे ऐसे पूछ सकता है, एक्ट के नाम दिए हो सकते हैं और उनके साल दिए हुए हो सकते हैं, जैसे फैक्ट्री एक्ट उन्नीस सौ अड़तालीस, माइन एक्ट उन्नीस सौ बावन। तो एक्ट और उनके साल भी आपसे मैच मेकिंग के रूप में पूछ सकता है, तो आप इनको ऐसे भी तैयार कर लेंगे। फैक्ट्री एक्ट कब आया? 1948, माइन एक्ट उन्नीस सौ बावन, पेमेंट ऑफ बोनस एक्ट उन्नीस सौ पैंसठ, dock workers safety health and welfare act ये कब है? 1986। तो इनको इस तरीके से भी आप याद कर लेंगे। इस 48 नंबर क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो आएगा option number C, payment of bonus act 1965। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे कब सेलिब्रेट किया जाता है? तो ध्यान रखेंगे वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे ये प्रतिवर्ष 5 जून को सेलिब्रेट किया जाता है। स्टूडेंट्स वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे के ऊपर हमने एक पूरी डिटेल में एक लेक्चर बनाया हुआ है, आप प्लेलिस्ट में जाके उसको भी चेक कर सकते हैं, वहाँ पे और भी आपको फैक्ट्स जानने को मिल जाएंगे। यहाँ पे शॉर्ट में इसको इतना ही समझते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे 2020 की थीम क्या है? तो 2020 की जो थीम थी वो थी टाइम फॉर नेचर। अब जो इम्पोर्टेंट बनता है आपको ध्यान रखने के लिए, 20 की थीम टाइम फॉर नेचर, 2021 की थीम क्या आएगी? इकोसिस्टम रेस्टोरेशन, है ना। और 2022 की थीम क्या है? 2022 की वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे 2022 की थीम ओनली वन अर्थ। आपको थीम ध्यान होनी चाहिए। और इससे संबंधित और क्वेश्चन बन सकता है, अर्थ डे आपसे पूछ सकता है। अर्थ डे कब मनाया जाता है? ये 22 अप्रैल को मनाया जाता है। इस साल 22 अप्रैल 2022 को अर्थ डे की थीम क्या थी? इन्वेस्ट इन our planet थी। अब आपके लिए क्वेश्चन बनता है, क्योंकि जब हम खुद से किसी चीज़ को सर्च करते हैं तो लंबे समय तक याद रहती है। तो आज के लिए आपका होमवर्क के रूप में रहने वाला बेटा, अर्थ डे 2021 की थीम क्या थी, ये आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है। देखते हैं इसका आंसर सबसे पहले कौन-कौन स्टूडेंट्स देते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन जानते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, फैक्ट्री एक्ट उन जो है अधिनियमित किया गया था। ये फैक्ट्री एक्ट कब से अधिनियमित किया गया था? जो पहला फैक्ट्री एक्ट है, पहला फैक्ट्री एक्ट ये 1881 में अधिनियमित किया गया था। ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर है। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में जानते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, सेबी विनियमन 2009 से संबंधित दिशा निर्देश देता है। तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो है पब्लिक इशू, जनता के मुद्दे। ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में जानते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है? नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय पूंजी बाजार में घोटाले को नियंत्रित करने के लिए निम्नलिखित में से किस निकाय के पास नियामक शक्ति है? तो ध्यान रखेंगे इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर आएगा वो आएगा सेबी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जो, जो शब्द word bull and bear, bull और बियर किससे संबंधित है? तो ध्यान रखेंगे बुल और बियर ये शेयर मार्केट से संबंधित शब्द हैं। ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन जानते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, डिपॉजिटरी एक्ट ये किस साल पारित किया गया था? ये 1996 में पारित किया गया था। ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का पहला पॉलिनेटर पार्क कहाँ पर ओपन किया गया है, कहाँ पर खोला गया है? ये उत्तराखंड में खोला गया। ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, NGT has banned kite string made of which material. क्या कह रहे हैं? एनजीटी के द्वारा पतंग उड़ाने वाला कौन से धागे को बैन किया गया है? तो धागा किस कौन सा नहीं होना चाहिए, ना तो प्लास्टिक का होना चाहिए, किसी भी सिंथेटिक मटेरियल का, और नायलॉन का धागा नहीं होना चाहिए। अर्थात इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर आएगा वो आएगा ऑल ऑफ द अबव, इसका सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन जानते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, एन ए एम पी की फुल फॉर्म क्या है? बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो एन ए एम पी की जो फुल फॉर्म होगी वो होगी national air quality monitoring programme, अर्थात ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में जानते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, सीपीसीबी का प्रधान कार्यालय कहाँ पर है? सेंट्रल पॉल्यूशन कंट्रोल बोर्ड का जो प्रधान कार्यालय हेड ऑफिस है ये कहाँ पर है? तो सीपीसीबी का जो प्रधान कार्यालय ये नई दिल्ली में है। ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर है। इसी से संबंधित क्वेश्चन है, क्या कि निम्नलिखित में से कौन सा प्रदूषण नियंत्रण के क्षेत्र में देश का शीर्ष संगठन है? सीपीसीबी देश का पॉल्यूशन कंट्रोल के संदर्भ में शीर्ष संगठन है, central pollution control board. Option number A इसका करेक्ट आंसर है।
नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में जानते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, फैक्ट्री एक्ट 1948 के प्रारंभ होने के बाद कारखाने में कार्यरत प्रत्येक श्रमिक के लिए स्थान कितने घन मीटर होना चाहिए? तो इसका जो करेक्ट आंसर रहेगा कि प्रत्येक श्रमिक के बीच में जो स्थान का स्पेस होना चाहिए वो 14.2 घन मीटर का होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गर्मी के गर्मी के गर्मी गर्म मौसम के दौरान पानी को ठंडा करने का प्रावधान संगठन द्वारा किया जाना चाहिए। यह कितने कर्मचारियों या अधिक कर्मचारी होंगे तब करना चाहिए? तो 250 कर्मचारी होने पर ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्या कि पतंग उड़ाने वाले मांझे को किसने बैन किया था? पतंग उड़ाने वाले मांझे को एनजीटी ने बैन किया गया था। ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, water prevention and control of pollution act जो है ये कब से लागू है? ये सन 1974 से लागू है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्कोर्स की फुल फॉर्म क्या है? तो स्कोर्स की जो फुल फॉर्म होगी वो सेबी कंप्लेंट्स रिड्रेसल सिस्टम होगी। ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सर्किट ब्रेकर सिस्टम सेबी द्वारा कब इंट्रोड्यूस किया गया था? सर्किट ब्रेकर सिस्टम सेबी के द्वारा सन 2001 में शामिल किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आईएफएससीए का पूर्ण रूप क्या है? आईएफएससीए का जो पूर्ण रूप है वो है international financial service centres authority. Option number D इसका करेक्ट आंसर है बेटा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पीएफआरडीए का पूर्ण रूप क्या है? तो पीएफआरडीए का जो फुल फॉर्म है वो है pension fund regulatory and development authority of India. Option number A इसका करेक्ट आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में जानते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, पीएमएस का पूर्ण रूप क्या है? पीएमएस का पूर्ण रूप है portfolio management service. Option number C इसका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट है, आईपीओ का फुल फॉर्म क्या है? आईपीओ का फुल फॉर्म है initial public offer. Option number A इसका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सेबी के अध्यक्ष की नियुक्ति कितने समय के लिए की जाती है? इसका क्या टेन्योर है? तो इसका कोई समय अवधि निश्चित नहीं है। ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सेंसेक्स में कितनी कंपनियां होती हैं? तो ध्यान रखेंगे सेंसेक्स में कुल 30 कंपनियों का इंडेक्स होता है ये। नेक्स्ट है, नेक्स्ट क्वेश्चन जानते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे से पूछ रहा है, डैश प्रतिभूतियों में खरीदने, बेचने या सौदा करने के लिए अधिकृत है कौन? स्टॉक ब्रोकर इसका सही आंसर आएगा। Option number B correct answer है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है, निम्नलिखित में से कौन सा कारखाना अधिनियम 1948 के तहत एक वैधानिक कल्याण सुविधा नहीं है? तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो आएगा transport, option number C. Next है क्वेश्चन, कारखाने में सामान्य मजदूरी के साथ एक दिन में दैनिक कार्य के अधिकतम घंटे होने चाहिए। तो ये अधिकतम कार्य घंटे कितने होने चाहिए? 9 घंटे होना चाहिए। ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर है। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में जानते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रतिभूतियों के न्यायाधिकरण के बेंच आमतौर पर डैश पर बैठेंगे। तो इसका क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो कहाँ है? मुंबई पर। The benches of the security appellate tribunal shall ordinarily sit at, कहाँ पर बैठेंगी? मुंबई में बैठेंगी, यानी कि मुंबई से इनका कंट्रोल होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आपसे पूछ रहा है, वन अधिनियम भारत के संपूर्ण क्षेत्र तक फैला हुआ है सिवाय किसके? ये जम्मू कश्मीर को छोड़ते हुए संपूर्ण भारत में फैला हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, पेटेंट सहयोग संधि का क्या अर्थ है? तो पेटेंट सहयोग संधि पर सिंगापुर में हस्ताक्षर हुए थे। ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट है, टर्म डब्ल्यू I P O का क्या अर्थ है? डब्ल्यू I P O का क्या अर्थ है? विश्व बौद्धिक संपदा संगठन, वर्ल्ड इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी ऑर्गेनाइजेशन, इसका सही आंसर है। ऑप्शन नंबर सी जो है करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में बात करें तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, धन शोधन निवारण अधिनियम prevention of money laundering act 2002 ये कब लागू हुआ? तो ध्यान रखेंगे ये 1 जुलाई 2005 को लागू हुआ। बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपसे एग्जामिनेशन में पूछा जाने वाला है, तो इसको अच्छे से तैयार कर लेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित अधिनियम में से किस अधिनियम को मनी लॉन्ड्रिंग का अधिनियम माना जा सकता है? Insider trading, drug trafficking, illegal arms sales और ये सभी। तो इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो ये सभी आएंगे इसके अंतर्गत। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आरबीआई अधिनियम 1934 की धारा 45 एक के खंड सी के अनुसार वित्तीय संसाधनों में शामिल है। तो इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर आएगा वो आएगा उपरोक्त सभी। इसके अंदर गैर बैंकिंग वित्तीय कंपनी, चिट फंड कंपनी, आवास वित्त संस्थान, ये सभी शामिल होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में जानते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, प्रत्येक रिपोर्टिंग इकाई को धारा 12 के अंतर्गत ग्राहक के साथ लेन देन के बाद कितने वर्ष के लिए रिकॉर्ड बनाए रखने की आवश्यकता है? तो इसका जो सही आंसर है वो है 5 साल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Board of conciliation is required to, सुलह बोर्ड की आवश्यकता किस पॉइंट के लिए है? विवाद की जांच करने के लिए, विवाद का सौहार्दपूर्ण समाधान सुनिश्चित करने के लिए, ए और बी दोनों या उपरोक्त में कोई नहीं। तो इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर आएगा वो ए और बी दोनों आएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक वयस्क कार्यकर्ता के साप्ताहिक काम के घंटे कितने होंगे? ये 48 घंटे होंगे। ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में जानते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्ष 1947 में औद्योगिक विवाद अधिनियम के लागू होने से पहले किस अधिनियम ने औद्योगिक विवादों का ध्यान रखा था? तो ये ट्रेड डिस्प्यूट एक्ट उन्नीस सौ उनतीस ने इसका ध्यान रखा था। ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, औद्योगिक विवाद अधिनियम उन्नीस सौ सैंतालीस किस तारीख को स्वीकृत हुआ और कानून की पुस्तक में आया? तो यह आया था 11 मार्च उन्नीस सौ सैंतालीस को। ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, करंट अफेयर से रिलेटेड क्वेश्चन है, high very high risk as the which risk profile for the mutual fund schemes. तो क्या कह रहा है कि बहुत उच्च जोखिम म्यूचुअल फंड योजनाओं के लिए कौन से नंबर का जोखिम प्रोफाइल के रूप में शामिल किया गया है? तो ये छठे नंबर का रिस्क प्रोफाइल है। ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उपक्रमों के हस्तांतरण के मामले में श्रमिकों के मुआवजे के लिए कौन सा खंड है? तो कौन सा सेक्शन है, कौन सी धारा है? तो धारा 25 F F, option number C इसका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ले ऑफ का क्या मतलब है? तो ले ऑफ का मतलब है काम करने वाले को काम देने में नियोक्ता की अक्षमता। ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पेटेंट अधिनियम में परिभाषित व्यक्ति शब्द में सरकार शामिल है। क्या कह रहा है? The term person as define in the patent act includes government. क्या? तो इसका क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है यस, ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर है। पर्सन में गवर्नमेंट शामिल है इस डेफिनेशन के अकॉर्डिंगली। तो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है? नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है, एक सार्वजनिक उपयोगिता सेवा में कार्यरत कोई भी व्यक्ति इस तरह के नोटिस देने पर कितनी सप्ताह के अनुबंध के उल्लंघन में हड़ताल पर नहीं जाएगा? ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर है, छः हफ्ते। नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में बात करें तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन एक कारखाने की परिभाषित से चिंतित नहीं है?
तो इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो all of the above, hotel, mine, railway, running sheds, ये सभी आएंगे। ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फैक्ट्री एक्ट से संबंधित, क्रैच की सुविधा उस कारखाने में प्रदान की जाएगी जहां महिलाओं की संख्या अधिक होगी। कितने से अधिक होगी? जहां पे महिलाओं की संख्या 30 से अधिक होगी। क्रैच है क्या? तो बेटा ध्यान रखेंगे फैक्ट्री प्रेमिसेस में ये उन महिलाओं के लिए सुविधा प्रदान की जाती है जिनके छोटे बच्चे हैं। क्रैच क्या है कि एक कॉमन रूम है जहाँ पे महिलाएं अब काम के दौरान अपने बच्चों को खेलने कूदने के लिए छोड़ देती हैं और वहाँ पर फैक्ट्री एक्ट के अनुसार बच्चों के लालन पालन के लिए उचित सुविधा होगी, खेल खिलौने होंगे और महिलाएं अपने बच्चा काम के दौरान अपनी असेंबली लाइन पर काम करेंगी और बीच-बीच में आकर के अपने बच्चों को देख सकती हैं, उनको विशेष छूट दी जाती है। ये क्रैच की सुविधा कहाँ पर होगी? जहाँ पे फैक्ट्री में 30 महिलाएं या 30 से ज़्यादा होंगी, वहाँ पे फैक्ट्री एक्ट के अनुसार उस फैक्ट्री को एक क्रैच की सुविधा देनी होगी। जैसे कि ऐसे समझेंगे, डिग्री कॉलेजेस में गर्ल्स के लिए बैठने के लिए वहाँ पे एक गर्ल्स कॉमन रूम दिया जाता है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो क्या कह रहा है कि बिजली पैदा करने बदले संचारित करने की प्रक्रिया, क्या कह रहा है? Process for generating, transforming, transmitting power. तो इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर होगा वो क्या कहलाएगा? वो विनिर्माण प्रक्रिया कहलाती है, मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस कहलाएगी। ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्रत्येक कारखाने में जहां 500 या उससे अधिक श्रमिकों को नियोजित किया जाता है, व्यवसायी नियोजित करेगा। किसको नियोजित करेगा? एक वेलफेयर ऑफिसर को नियुक्त करेगा। ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन जानते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, अधिकरण के पीठासीन अधिकारी की योग्यता क्या होगी? वह उच्च न्यायालय के न्यायाधीश रह चुके हों, वह 3 वर्ष की अवधि के लिए जिला न्यायाधीश रहा हो, वह 3 वर्ष की अवधि के लिए अतिरिक्त न्यायाधीश रहा हो, या ऑल ऑफ the above. तो इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर आएगा वो आएगा ऑल ऑफ the above. कोई सी भी योग्यता होनी चाहिए। किसके लिए? ट्रिब्यूनल का ऑफिसर बनने के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण board CPCB, central pollution control board के अध्यक्ष की नियुक्ति कौन करता है? तो सीपीसीबी के अध्यक्ष की नियुक्ति सेंट्रल गवर्नमेंट करती है, केंद्र सरकार करती है। ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है बेटा, एयर एक्ट है, वायु अधिनियम में, एयर एक्ट में कितने धाराएं हैं? तो ध्यान रखेंगे एयर एक्ट में कुल चौवन धाराएं हैं, 54 सेक्शन है। ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो क्या है? संविधान में पर्यावरण संरक्षण के प्रावधान निम्नलिखित थे। कौन से आर्टिकल में दिया? The provision of environmental protection in the constitution were made under, किस अनुच्छेद में दिए गए हैं? तो अनुच्छेद 48 ए और अनुच्छेद इक्यावन ए सबसेक्शन जी में ये दिए गए हैं। ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर है। तो बेटा ये थे आज के हंड्रेड क्वेश्चन। वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में कमेंट करें, इनको अच्छे से तैयार करें और साथ ही साथ इस पूरी सीरीज़ को अपने मित्रों के साथ शेयर करें और B.Com के आने वाले एग्जामिनेशन के लिए जो हमारे चैनल द्वारा अपलोड लेक्चर्स किए गए हैं उनके भी लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिए जाएंगे। आप उन सभी एग्जामिनेशन की तैयारी भी इस माध्यम से करें। मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye students and best of luck for your examinations. Bye bye students.